हेलो प्यारे बच्चों, इस वीडियो में हम गणित कक्षा 10 ncert book class tenth के बच्चों के लिए है। अध्याय 6 है त्रिभुज, प्रश्नावली 6.2 का प्रश्न संख्या 3 और 4 इस वीडियो में हम प्रश्नों को देखेंगे। तो आइए प्रश्नों को शुरू करते हैं। तो ये हमारा प्रश्न संख्या तीन, तीन में क्या दिया है कि आकृति 6.18 ये आकृति हो गई में यदि एल एम यानी यहाँ से एल एम है, यहाँ हम आ जाते हैं, कलर को चेंज कर लेते हैं, तो ये हमारा एल एम है और कह रहा है सी बी यानी सी से लेके बी तक, ये कह रहा दोनों समांतर हों। इसी तरह एल एन ये है हमारा एल से लेकर एन तक, और ये कह रहा है सी डी के समांतर हो, यहाँ सी और यहाँ डी हो गया, यानी ये हमारा इस तरह से त्रिभुज बना हुआ है। ये हमारा त्रिभुज है। यहाँ पर हमारा दिया गया है ए और यहाँ पर है एम, यहाँ पर है बी, ये सी है, ये डी है और ये एन है। अब कह रहा है कि अगर ये समांतर हैं तो सिद्ध कीजिए कि यही सिद्ध करना है। तो अगर हम बात करें इसको, अगर हम सीधा करते हैं तो आइए सीधा करके एक त्रिभुज बना के इसको चेक करते हैं। तो हम मिल जाएगा हमें इस तरह से हमारा त्रिभुज बनेगा। तो यहाँ पर हमारा ए होगा, यहाँ पर हमारा बी होगा, यहाँ हमारा सी होगा, सॉरी यहाँ सी होगा और यहाँ पर हमारा बिंदु डी है। जो ए बी है उस पर एम है, ए बी पर हमारा यहाँ एम है, और जो ए डी है ए से लेकर डी तक उस पर हमारा एन है। ठीक, अब आगे दे दिया है हमारा, बीच में एक लाइन और खींची गई है। अब ये वाला कह रहा है इसके समांतर यहाँ रेखा खींची गई है, यानी ये और ये समांतर हैं, और यहाँ पर एक बिंदु एल दिया गया है, तो यहाँ पर हमारा बिंदु एल हो जाएगा, और एक और रेखा है जो इसके समांतर ये है। और कह रहा है अगर ये समांतर हैं एल एम और सी बी, तो एल एम और सी बी ये दोनों समांतर हैं, तो इतना अगर हम त्रिभुज की बात करें, आइए यहाँ से हम दिखाते हैं आपको। तो ये त्रिभुज यहाँ से लेकर के केवल हमें इतना ही त्रिभुज लेना है अभी, और इस त्रिभुज में ये और ये समांतर रेखाएं हैं। तो हम देखेंगे ए एम बटे एम बी और ये बराबर होगा ए एल बटे एल सी, क्योंकि ये समांतर है। तो हम आ जाएंगे यहाँ लिखेंगे त्रिभुज, तो हमने लिखा त्रिभुज, त्रिभुज हमने क्या लिया, ए बी सी। त्रिभुज ए बी सी में चूंकि हम पा रहे हैं कि बी सी समांतर है एल एम या एम एल, एम एल, इसलिए ए माने प्रमेय बता रहा है कि अगर दो रेखाएं समांतर हैं तो इनका जो अनुपात होगा वो आपस में बराबर होगा। तो ए एम बटे एम बी, तो हमें मिलेगा ए एम अपान एम बी बराबर यहाँ से यहाँ यानी ए एल अपान एल सी हो जाएगा। और इसको हम समीकरण नंबर एक बना लेंगे, जिसमें ए एम और ए बी, तो ए एम और ए बी, ए बी का मतलब पूरा भी ले सकते हैं। तो हम अगर ए एम बटे ए बी लेते हैं तो ये पूरा लिखेंगे समांतर के लिए, पूरा के लिए तब मिलता है ए एम यानी यहाँ से यहाँ तक और बटे पूरा, तो पूरा का मतलब ए बी, अब ये बराबर, तो इसमें भी आधा लेंगे तो ए एल मिलेगा और बटे पूरा लेंगे तो ए सी मिल जाएगा। इसको हम समीकरण नंबर एक बनाएंगे क्योंकि हमें ए एम मिल गया, ए बी मिल गया। फिर अगला आ जाएंगे, अब इस त्रिभुज में आ जाएंगे। इस त्रिभुज का मतलब हमारा त्रिभुज यहाँ से लेकर के यहाँ तक अब लिया जाएगा। ये वाला त्रिभुज अगर हम देखते हैं तो हमें यहाँ एक त्रिभुज मिला और इसमें भी ये वाली रेखा इस रेखा के समांतर है। तो अब हम ले लेंगे त्रिभुज, कौन सा ले लिए, ए सी डी, ए सी डी में फिर हमें मिला क्या, यानी एल एन समांतर सी डी, एल एन समांतर है सी डी, उसने दिया है एल एन समांतर सी डी। तो जब ये समांतर होगा इसका मतलब फिर मिलेगा ये आधी दूरी ए एल, ए एल अपान पूरी दूरी ए सी, और ये बराबर, अब ये आधी दूरी ए एन और बटे पूरी दूरी ए डी हो जाएगा। ये समीकरण नंबर दो बन जाएगा। समीकरण एक का देखेंगे ए एल बटे ए सी, समीकरण दो में भी ए एल बटे ए सी है। तो अगर हम ए एल बटे ए सी का मान रखेंगे तो ये आ जाएगा। तो आगे लिखेंगे हम क्या, समीकरण एक व दो से, तो हमें क्या मिला, चूँकि हमने कहा एक मान ए एल बटे ए सी, ए एल बटे ए सी मिल रहा है तो ये वाला भी मान आपस में बराबर होगा। तो हमें मिल जाएगा ए एम बटे ए बी और ये बराबर हो जाएगा ए एन, और बटे हो जाएगा ए डी, और यही हमें सिद्ध करना था। तो हमारा आगे लिख देंगे कि यही सिद्ध करना था, सिद्ध करना था। ठीक, अब आगे आते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 4 को ले लेते हैं। तो आइए प्रश्न संख्या हम 4 को ले लेते हैं। तो 4 में क्या दिया है, इसमें भी एक फिगर दिया गया है। अब इसी फिगर से हम इसको सॉल्व करेंगे। तो फिगर में क्या दिया है, ए बी सी और दो बिंदु और दिए गए हैं और उन्हीं से हल करना है। यहाँ से यहाँ तक ये पूरा, और फिर यहाँ आ जाएंगे तो ये हमें मिल जाएगा, और यहाँ पर ये त्रिभुज बना हुआ है। कह रहा है कि डी ई समांतर है ए सी के, डी से लेके ई तक समांतर है ए से लेकर सी तक। इसी तरह से डी एफ जो है वह समांतर है हमारा किसके, ए से लेकर सी तक। ये ए सी था और ये ए ई के पर समांतर है। तो हम आएंगे इसमें, अब त्रिभुज को पहले हम सीधा बना रहे हैं, फिर देखेंगे त्रिभुज को। तो त्रिभुज हमारा इस तरह से बन जाएगा। बी को अगर हम ऊपर कर दें तो हमारा ये घूम करके बी कुछ इस टाइप से बन जाएगा। यहाँ ए नीचे हो गया, यहाँ बी ऊपर बन गया। फिर बी से हमारा सी आया हुआ है, तो यानी इस बी से हमारा इस तरह से सी है। फिर आगे आ जाएंगे, ए से सी को मिला देंगे, तो ये ए से सी हो गया। फिर आगे आ जाएंगे तो ए बी पर डी है, ए बी पर एक बिंदु हम डी ले लेंगे और बी सी पर दो बिंदु, एक एफ और ई लेंगे, तो एक हमारा एफ हो गया और सी की ओर हमारा ई है। अब कहाँ से कहाँ मिलाया है हम देखेंगे। डी से एफ, डी से ई को मिलाया है, तो डी से एफ को भी मिला देंगे, डी से ई को भी मिला देंगे। फिर ए से ई को मिलाएंगे, ए से ई को मिला देंगे, तो यही त्रिभुज हमारा बना हुआ है। अब ये बात करें तो दिया है कौन कौन समांतर है, उसी में को हम लेंगे। तो पहला डी ई समांतर ए सी है, यानी डी ई समांतर ए सी, तो डी से ई ले लेंगे। ये डी ई वाली भुजा इस ए सी वाले के समांतर दिया हुआ है, अर्थात इस त्रिभुज में आएंगे। त्रिभुज तो हमारा पूरा ही रहेगा।
लेकिन हमें ध्यान देना है डी ई समांतर ए सी है, इसका मतलब ये बीच वाली लाइन से हमें कोई मतलब नहीं है। तो हमारा त्रिभुज कुछ इस टाइप का बन गया। हमारा त्रिभुज यहाँ पर बी बना, यहाँ पर ए बना, यहाँ पर डी बना और यहाँ पर ई बन गया। ये हमारा त्रिभुज बन गया। तो यहाँ पर ये समांतर है, अब यही लिखेंगे कि त्रिभुज तो लेना है B A C, B A C में हमें क्या मिला, यही त्रिभुज लेना है, यानी यहाँ सी था तो ए सी समांतर डी ई या डी ई समांतर ए सी, यानी चूंकि हमें क्या मिला, डी ई समांतर हो गया ए सी के, तो इसलिए आधा, और हमें ध्यान देना है बी एफ, बी से एफ लेना है, बाद में आएगा बी ई, बी ई मिल जाएगा, और दूसरा ई सी आधे लेना है, तो B D upon D A, B D upon D A बराबर B E, B E upon E C बन जाएगा। समीकरण नंबर एक बन गया। बी ई और ई सी, बी ई और ई सी हमें मिल चुके हैं। इसी तरह से अब हम दूसरा ले लेंगे, एक और त्रिभुज। दूसरा त्रिभुज में देखना है, हमें दिया है डी एफ और समांतर है ए ई के। डी एफ कलर चेंज कर लेते हैं, तो आइए डी एफ, डी एफ ये है हमारा, और ये समांतर किसके है, ए ई के, ए ई ए है, यहाँ आ जाएंगे। तो ये समांतर है तो इसमें से हम इतना ही लेना है, अर्थात अगर इस त्रिभुज को हम काट के बनाएंगे तो ये हमारा त्रिभुज हो गया। अगर इस त्रिभुज को काट के बनाया जाए तो हमें मिल जाएगा B D upon D A, यानी हम आ जाएंगे त्रिभुज कौन सा ले लेते हैं, बी ए ई में, बी ए ई में। आइए वाइट ले लेते हैं। तो बी ए ई में हमें क्या मिलेगा, फिर मिलेगा डी एफ समांतर ए ई, डी एफ समांतर है ए ई, इसलिए हमें क्या मिला, चूंकि ये था, यहाँ पर भी चूंकि था, इसलिए अब हमें मिल गया यानी बी डी, बी से लेके डी अपान डी ए, तो डी ए बराबर बी एफ, बी से लेके एफ तक और एफ ई, एफ ई, तो B F upon F E देखिए हमारा ये मिल गया। अब लेफ्ट वाला B D upon D A, इसमें भी B D upon D A है, इसका मतलब लेफ्ट लेफ्ट बराबर है तो राइट राइट भी बराबर होगा। तो हम आ जाएंगे, आगे लिखेंगे समीकरण एक व दो से हमें क्या मिला, B E upon E C, B E upon E C बराबर हो गया B F upon F E, B F upon F E. ये उलट के दिया है तो आप भी पलटी मार के लिख दीजिए, इसको पहले लिख दीजिए, यानी B F upon F E बराबर होगा बी ई अपान ई सी, और यही हमें सिद्ध करना था। आगे लिख देंगे यही सिद्ध करना था। Thanks for watching. इस तरह के वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें।